Remove your helm.
अगर आप चाहते हैं कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं और आपको उसके बारे में पता चल जाए तो इस चैनल के बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें। A song of ice and fire की दुनिया में कुछ ऐसे किरदार हैं जिनके बारे में आप सोचते हैं कि इन्हें किसी तरह का नुकसान ना पहुंचे, ये हमेशा सलामत रहें। आपको पता होता है कि ये काफ़ी केपेबल हैं और ख़ुद अपना ख्याल रख सकते हैं, मगर फिर भी आपको इनकी परवाह होती है। ऐसा ही एक किरदार है ब्रियेन ऑफ टार्थ। वो काफ़ी मजबूत है, उसकी हाइट सेवन किंगडम्स के ज़्यादातर नाइट से लंबी है। उसका बिल्ट भी कई आदमियों के मुकाबले मजबूत है, मगर फिर भी वो नर्म दिल की है। अच्छाई में विश्वास करती है और कभी किसी का बुरा नहीं चाहती। ब्रियान हमेशा सही का साथ देती है और शायद इसीलिए हमें उसकी इतनी फिक्र होती है। A song of ice and fire की चौथी किताब में हमें ब्रियान के दिमाग में लेकर जाया जाता है और हम उसके पॉइंट ऑफ व्यू से दुनिया को देखते हैं। वो टार्थ के लॉर्ड सेल्विन की इकलौती औलाद है। उसकी दो छोटी बहनें थीं, मगर उनकी बचपन में ही मौत हो गई थी। उसका एक बड़ा भाई भी था, मगर वो भी आठ साल की उम्र में डूब कर मर गया था। ऐसे में लॉर्ड सेल्विन को ब्रियान बहुत प्यारी है, क्योंकि वो उनकी इकलौती औलाद है जो जिंदा बची है। ब्रियान को बचपन से ही आर्या की तरह तीरंदाजी, तलवारबाजी और घुड़सवारी का शौक था। उसके पिता ने इस शौक को हुनर में तब्दील किया। बचपन में ब्रियान की सेप्टा उसे हमेशा कोसती रहती थी। वो उसे बदसूरत, बदमिजाज और बेसलीका कहती थी। वो ब्रियान को ये भी कहती थी कि तुम बेवकूफ हो और दिखने में आदमियों जैसी लगती हो। उन्होंने कभी भी ब्रियान को अप्रिशिएट करने की कोशिश नहीं की। शायद इसी वजह से ब्रियान के अंदर इनसिक्योरिटी पैदा हो गई। वो खुद को लेकर कॉन्फिडेंट महसूस नहीं करती थी। किताबों में ब्रियान की माँ के बारे में कभी कोई बात नहीं की गई। हम ये समझ सकते हैं कि ब्रियान की माँ की मौत बचपन में ही हो गई थी। किताबों के जरिए ही हमें पता चलता है कि ब्रियान के अब तक तीन बार रिश्ते तय हो चुके हैं। पहली बार तब जब वो सिर्फ सात साल की थी। उसका लॉर्ड कैरन के दस साल के बेटे से रिश्ता तय हुआ था। हालांकि ये बच्चा बीमारी से मर गया। वो अक्सर सोचती है कि अगर ये बच्चा ना मरा होता तो ब्रियान की जिंदगी काफी अलग होती।
दूसरी बार ब्रियान का रिश्ता तब तय हुआ था जब वो सिर्फ 12 साल की थी। इस शख्स का नाम था सर रॉनट कॉनिंगटन। उनकी उम्र 18 साल थी, यानी वो ब्रियान से 6 साल बड़े थे। वो ब्रियान से मिलने के लिए टार्थ आए थे और उन्हें ब्रियान पसंद नहीं आई। उनकी नज़र में ब्रियान काफी बदसूरत थी। मुलाकात के दौरान उन्होंने ब्रियान को एक गुलाब का फूल दिया और साथ में कहा, मैं तुम्हें ये गुलाब दे रहा हूं मगर इसके अलावा और कुछ नहीं दे पाऊंगा। सो ये रिश्ता भी पक्का नहीं हो पाया। इसके कई साल बाद एक टर्नी में ब्रियान ने रॉनट कॉनिंगटन को हरा दिया था। ब्रियान याद करती है कि रॉनट को हरा कर उसे कितनी खुशी हुई थी। तीसरी बार ब्रियान का रिश्ता तब तय हुआ था जब वो 16 साल की थी। इस शख्स का नाम था सर हम्फ्री वैगस्टाफ। इसकी उम्र पैंसठ साल थी। इनका रिश्ता तो तय हो गया था, मगर इसने ब्रियान को कहा, तुम्हें एक औरत की तरह रहना होगा और शादी के बाद मैं तुम्हारा आर्मर पहनना या फिर तलवारबाजी करना बर्दाश्त नहीं करूंगा। जवाब में ब्रियान ने उनसे कहा, मैं सिर्फ ऐसे इंसान से शादी कर सकती हूँ जो मुझे खुद तलवारबाजी में हरा कर दिखाए। इस बात पर सर हम्फ्री वैगस्टाफ का चेहरा गुस्से से लाल हो गया और उन्होंने ब्रियान को सबक सिखाने की सोची। उन्होंने उसे तलवारबाजी के लिए ललकारा। इस मुकाबले में ब्रियान ने सर हम्फ्री की कॉलर बोन तोड़ी, दो पसलियां तोड़ी और साथ ही उनका रिश्ता भी टूट गया। इसके बाद ब्रियान के पिता ने दोबारा कभी उसका रिश्ता तय करने की कोशिश नहीं की। उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट कर लिया कि उनकी बेटी की जिंदगी सेवन किंगडम्स की बाकी लड़कियों जैसी नहीं होगी। जॉर्ज आर आर मार्टिन के हिसाब से ब्रियान की हाइट छह फीट से ज्यादा है। वो जेमी लैनिस्टर या रेनली बराथियन से लंबी है, मगर सैंडर क्लिगेन यानी हाउंड से छोटी है। A song of ice and fire की कुछ प्रीक्वल किताबें भी हैं। इनमें से एक है tales of Dunk and Egg. ये गेम ऑफ थ्रोन्स से लगभग 90 साल पहले की कहानी कहती है। इसके लीड कैरेक्टर्स दो दोस्त हैं। एक का नाम है डंकन द टॉल और दूसरा है एगॉन टारगेरियन द फिफ्थ। आगे चलकर एगॉन सेवन किंगडम्स के राजा बने और डंकन द टॉल उसके किंग्स गार्ड के लॉर्ड कमांडर थे। डंकन द टॉल की सेवन किंगडम्स में काफी इज्जत थी। उन्हें काफी खतरनाक योद्धा माना जाता था। जॉर्ज आर आर मार्टिन ने किताबों में इस बात का इशारा दिया है कि ब्रियान डंकन द टॉल की वंशज है। ब्रियान के पिता लॉर्ड सेल्विन बराथियंस के बैनरमैन थे। एक बार रेनली बराथियन उनसे मिलने टार्थ आया था और यहाँ उसकी मुलाकात हुई ब्रियान से। वो उसके साथ काफी इज्जत से पेश आया, बल्कि एक मौके पर ये दोनों साथ में डांस भी करते हैं। ब्रियान को रेनली से तब से ही प्यार है। आगे चलकर वो रेनली को सर्व करने लगती है।
Your Grace, I ask the honor of a place in your Kingsguard.
Done.
जब ब्रियान ने रेनली की आर्मी ज्वाइन की थी, तब उसे लगा था कि यहाँ पर उसके साथ कोई भी अच्छे से बर्ताव नहीं करेगा, मगर इसका उल्टा हुआ। उसने देखा कि बाकी सोल्जर्स उसके साथ काफी अच्छे से बिहेव कर रहे हैं, पर इसके पीछे एक वजह थी। यहाँ मौजूद सोल्जर्स ने आपस में शर्त लगाई हुई थी, वो ये कि ब्रियान के साथ पहले कौन सोएगा। ये उस दौर की बात है जब सैमुअल टार्ली के पिता रैंडल टार्ली रेनली बराथियन के आसपास ही रहते थे। जब उन्हें इस बारे में पता चला तो उन्होंने फौरन इस शर्त को खत्म करने का आदेश दिया। उन्हें डर था कि कोई सोल्जर शर्त जीतने के लिए ब्रियान के साथ जबरदस्ती कर सकता है। रैंडल इसके बाद ब्रियान के साथ काफी सख्ती से पेश आए। उनके हिसाब से ब्रियान का आर्मी में शामिल होना गलत है, उसकी जगह घर पर होनी चाहिए। वैसे हम रैंडल टार्ली का बर्ताव जानते हैं, जब वो खुद अपने बेटे सैमुअल के साथ कभी ठीक से पेश नहीं आए तो फिर ब्रियान से नरमी कैसे दिखाएंगे। इसके कई साल बाद ब्रियान की मुलाकात होती है लेडी कैटलिन से। कैटलिन जब ब्रियान से पहली बार मिली थी वो तभी समझ गई थी कि ब्रियान रेनली को पसंद करती है। वो हमेशा रेनली के आसपास ही रहना चाहती है। ये उस दौर की बात है जब रेनली और स्टैनिस के बीच काफी खटास आ गई थी। ब्रियान तब रेनली को खुद आर्मर पहनाती थी। हालांकि बाकी सोल्जर्स ब्रियान का इस बात पर मजाक उड़ाते थे, पर कैटलिन समझती थी कि ब्रियान ऐसा क्यों करती है, बस इसलिए ताकि किसी बहाने से वो रेनली को छू सके। रेनली के बॉयफ्रेंड लॉरस को लगता है कि ब्रियान काफी अजीब है, क्योंकि वो एक औरत होते हुए भी आदमियों का आर्मर पहनती है और खुद किसी नाइट की तरह बिहेव करती है। पर रेनली बराथियन को ब्रियान पर पूरा भरोसा है। उसका कहना है कि बाकी नाइट्स उससे किसी ना किसी चीज की उम्मीद करते हैं, पर ब्रियान सिर्फ इतना चाहती है कि लड़ते हुए उसके लिए मर सके। बाद में काले जादू की मदद से स्टैनिस अपने भाई रेनली को मार डालता है। तब लॉरस को लगता है कि ये कत्ल ब्रियान ने किया है। आपको याद होगा कि ब्रियान जेमी को किंग्स लैंडिंग लेकर गई थी। वहां ब्रियान की मुलाकात लॉरस से हुई थी। तब उसने ब्रियान को डुअल के लिए ललकारा था, पर जेमी बीच में आ गया था और उसने लॉरस को कहा था कि ब्रियान माउंटेन जितनी ताकतवर है, अगर ये डुअल हुआ तो लॉरस मारा जाएगा।
ओके, तो इसके थोड़ा पीछे जाते हैं जब ब्रियान जेमी को अपने साथ किंग्स लैंडिंग की तरफ लेकर जा रही थी, तब रास्ते में उन लोगों को पकड़ लिया गया था। रूज बोल्टन ने जेमी को तो किंग्स लैंडिंग के लिए रवाना कर दिया था, पर ब्रियान उनकी गिरफ्त में थी। तब वहां पर वार्गो नाम के एक शख्स ने उसका रेप करने की कोशिश की थी। ब्रियान ने वार्गो का मुकाबला किया और उसका कान काट कर फेंक दिया। जब जेमी को इस बारे में पता चलता है तो वो काफी खुश होता है। किताबों में ब्रियान और पॉड्रिक पेन का आर्या स्टार्क या हाउंड से सामना नहीं होता, बल्कि वो सांसा को ढूंढते हुए एक ऐसे कैसल में पहुंचते हैं जहां पर अब सिर्फ अनाथ बच्चे रहते हैं। किताबों में गेंड्री भी इन्हीं अनाथ बच्चों के साथ रह रहा था। ब्रियान ने यहाँ जब गेंड्री को देखा तो उसे लगा कि ये बच्चा दिखने में बिल्कुल रेनली जैसा लगता है। वो उसे देखकर चौंक जाती है। हम जानते हैं कि गेंड्री रॉबर्ट बराथियन की बास्टर्ड औलाद थी, यानी रेनली उसका चाचा हुआ, तो दिखने में वो दोनों एक जैसे लग सकते हैं। यहीं पर एक रात बारिश हो रही होती है और यहाँ कुछ क्रिमिनल्स पहुंच जाते हैं। तब ब्रियान बाइटर नाम के एक कैरेक्टर से मुकाबला करती है। इस दौरान ब्रियान को अपनी बचपन की एक सीख याद आती है, वो ये कि जब भी तुम किसी मर्द के साथ लड़ाई करोगी तो वो तुम्हें आसानी से और जल्दी से हराने की कोशिश करेगा, क्योंकि उस पर एक औरत से लड़ने की वजह से ईगो सवार होगी। ऐसे में तुम्हें इस बात का फायदा उठाना है और उसे बुरी तरह से झिला देना है। वो इसी सीख को फॉलो करते हुए बाइटर के साथ ही रॉर्ज को मारने में कामयाब होती है और फिर गेंड्री आकर बाइटर को मार गिराता है। वैसे ब्रियान इस लड़ाई में बुरी तरह से घायल हो जाती है, उसके चेहरे का नक्शा ही बिगड़ जाता है। आपने देखा होगा कि गेम ऑफ थ्रोन्स के सीजन थ्री में कैटलिन और रॉब स्टार्क को मार दिया गया था, मगर किताबों में कैटलिन अभी जिंदा है, हालांकि उनका रूप काफी बदल चुका है। अगर आप इस जिंदा कैटलिन यानी लेडी स्टोनहार्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए लिंक पर क्लिक करिए। लेडी स्टोनहार्ट के लोग ब्रियान पर गद्दारी का इल्जाम लगाते हैं। उसके पास जेमी की दी गई तलवार और किंग टॉमन का साइंड एक डॉक्यूमेंट होता है। इन चीजों को देखकर उससे कहा जाता है कि तुम लैनिस्टर से मिल चुकी हो। ब्रियान बताती है कि मैं सांसा को ढूंढ रही हूं, पर उसकी किसी बात पर यकीन नहीं किया जाता। लेडी स्टोनहार्ट ब्रियान के सामने दो ऑप्शंस रखती हैं। वो कहती हैं, तलवार उठाओ और जाकर जेमी को मार डालो, या फिर तुम्हें फांसी पर लटकाया जाएगा। ब्रियान इन दोनों में से किसी भी एक चीज को चुनने से इनकार कर देती है। ऐसे में लेडी स्टोनहार्ट ब्रियान और पॉड्रिक दोनों को फांसी पर चढ़ाने का आदेश देती हैं।
ब्रियान के गले में फांसी का फंदा टाइट हो रहा होता है, साथ ही वो पॉड्रिक को भी लटकते हुए देख रही थी। गेम ऑफ थ्रोन्स की किताबों में अब तक ब्रियान के जितने भी चैप्टर्स आए हैं, उसके आखिरी चैप्टर की आखिरी लाइन में ब्रियान आवाज देकर कुछ कहती है। हमें पता नहीं चलता कि ब्रियान ने क्या कहा है, मगर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ब्रियान की जान बच गई थी, क्योंकि पांचवी किताब अ डांस विद ड्रैगन्स में हम ब्रियान को फिर से देखते हैं, मगर किसी और के चैप्टर के थ्रू। वो जेमी से रिवरलैंड्स में एक जगह टकराती है। जेमी उसके चेहरे पर मौजूद निशानों को देखकर हैरान हो जाता है। ब्रियान कहती है कि मैंने सैंसा को ढूंढ लिया है, वो हाउंड के कब्जे में है, पर आपको मेरे साथ अकेले चलना होगा, नहीं तो हाउंड सैंसा को मार डालेगा। ब्रियान झूठ कह रही थी क्योंकि इस वक्त सैंसा वेल में रह रही होती है। ऐसा लगता है कि ब्रियान जेमी को लेडी स्टोनहार्ट के पास लेकर जाने वाली है, पर हमें पता नहीं चलता कि आगे क्या होगा। किताबों में ब्रियान सैंसा को नहीं ढूंढ पाती, वो उसे बचाने के लिए विंटरफेल भी नहीं जाती, ना ही उसका स्टैनिस से सामना होता है, ना ही वो उसे मारती है, बल्कि किताबों में स्टैनिस अभी भी जिंदा है। वो जेमी को लेकर कहाँ जा रही है ये हमें आगे आने वाली किताबों के जरिए ही पता चलेगा। फिलहाल हम बस ये दुआ कर सकते हैं कि जॉर्ज आर आर मार्टिन जल्दी से विंड्स ऑफ विंटर को कंप्लीट करें। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए और मन में कोई सवाल है तो कमेंट्स के जरिए जरूर पूछिए। बाय।
Watch Roz को सपोर्ट करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को यूज़ करें। आप जब भी online shopping करें, मेरे दिए गए लिंक के जरिए शॉपिंग साइट पर जाएं। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस अमेजॉन की वेबसाइट या ऐप को डायरेक्टली ना खोलें, मेरे दिए गए लिंक के जरिए ओपन करें। इस लिंक के थ्रू आप जब भी शॉपिंग करेंगे तो उससे मुझे कमीशन मिलेगा। आपके सपोर्ट से मैं अपने चैनल के लिए फुल टाइम काम कर सकूंगी और दूसरा काम नहीं करना पड़ेगा, जिसका मतलब ये हुआ ज़्यादा वीडियोस।
एक मिनट, एक मिनट, अब भी कहाँ जा रहे हैं? अब इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और अपने विचार शेयर करते रहना है। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, ख्याल रखिए, घर पर रहिए, ज़्यादा बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली बिल्कुल भी बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है।